राइब रेली के कोतवाली शेतर के ब्रीज नगर मंजरे सुर्सना गाउ में बीती कत्ती फरवरी को छेट छाड को लेकर दोई पक्षों में हुए विवात में एक पक्ष के घायल चार व्यक्तियों में से एक यूवक क्यूब चार की दुरान जिला स्पताल में मोथ हो गई है जिसका पोस्ट माचम कराने के बाद आक्रोशित परीचन शब को लेकर डल्मव कोतवाली पहुचे जहां पर मृतिक के पिता की तहरीर पर डल्मव कोतवाली में एक ही परिवार के पती पतनी और पूतर पूतरी के विरुद गैर इरादतन हत्या का मुकदमा दर्ज कर मा और पूतरी को गिरत्तार कर लिया गया है डल्मव कोतवाली शेतर के ब्रिजनगर मजरे सुरसना गाव निवासी मलखना ने डल्मव कोतवाली में तहरीर देते हुए बताया कि लड़की के छेड़ चार को लेकर बीती कत्ती फरवरी को दो गुटों में खूनी शंखर्च हो गय गया था बतादे की विवात में एक पक्ष से गंभी रूप से घायली वक्त परमौद कुमार बीती उनत्ती फरवरी को इलाज के दुरान जीलास्पताल में मोत हो गई थी कोतवाली प्रभारी राम ने बताया कि मिरतक के पिता मलखान की तहरीर के आधार पर एक ही परिवार के चार रोगों के विरूद गैर इरादतन हत्या का मुकदमा दर्च कर मा बेटी को गिरफतार कर लिया क्या है और जांच की चारी है पिता मलखान ने बताया कि मार पीट में मिरतक परमौद कुमार के साथ लक्षमन मुना और रवी घायल है राइबरेली से समधाता सुधी अगनी होतर की रिपोर्ट ब्रजनगर में 21 फरवरी को मार पीट हुथी बहन को च्छाण के लिए के उसके भाई की पिटाई की गई थी क्या है पूरा मामौदा बिनांग 22 2020 को परमौद नामक ब्यक्ति जिसके उम्र करी 30 साल थी मार पीट में चोट आए थी और जिसका दौराने इलाज उसकी उसकी मिर्थ हो गई है पुलिस मौके पे थी पुलिस आउस्सक करवाई कर रही है अफित कड़कों भी पकड़ा गया है और सेसकरवाई अमल म ऐसे ही लेटेश को परेपाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थी जैन्ने वाल अजे बेटी बांकेट्स एंटर्प्राइब